नमस्कार दोस्तों चोप्रा डेरी फार्म के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का आज वेलकम हैं और मैं आपको आज ऐसी गाएं दिखाना चाहता हूं कि लोकल आप तूरा पंजाब घूम लो अगर कोई फार्मर्स यहां पे पहले आ चुके हैं पंजाब में भी तो ऐसी दस वीडियो आपको शो करने जा रहे हैं वीडियो पूरी देखिए और पासला के बैल एकन को दबहिए कि आने वाली हर वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे ब्रीडिड का उसका जब हब कहा जाता है तो पंजाब में आपको एक से एक बड़ीड मिलती है और मुझे तो अका पंज मैं हमें अच्छी करता हूं कि जो जो मैने सलेक्षन करता हूं किस बैसिस पर सेलेक्शन करता हूं तो यह द comment और वेक्षान का ऑम पिछ कॉरेक्ट्र से देशा हो फेस औो चैहिए कि बिल्कुल सीदा फेस होना चाहिए कोई आगय से मोटा या ऑभीए जो भी काउस आप इस वीव में देख रहे होंगे उन सब की आपको फेस क्वालिटी पता चल जाएगी कि फेस कैसा है उनका क्योंकि बिल्कुल साफ सुत्रा फेस है लंबा बिल्कुल सीधा और नेक पतली उपर से जो क्रेक्टर होने चाहिए कि पीठ की रीड की हड़ी सीधी होनी चाहिए तो जितनी मैं आपको काउस यह देख लीजिए यह मेरे ख्याल से आपको व्यू सारा मिल रहा होगा जो मेरे किसानवाई फार्मर देख रहे हैं कि उनको मिस्गाइड नहीं करूँगा बिल्कुल जो प्रॉपर आप देख लीजिए कि कैसी इनकी बैक्लेंथ ह पूरी बिल्कुल एक सार है कि गये खड़ी और दस की दस मैंने ऐसे डूंडी है कि आप कोई भी आजमी इसमें एक भी ऐसा बता दे कि हाँ भी इसमें यह कमी है तो वह हम अच्छी फीडबैक मानते हैं उसको कि हाँ भी हमें फीडबैक मिल रही है तो यह अगर हमारी कमी है हमें बताता है तो उसमें कोई नुकसान नहीं है वह भी अच्छी बात है अगर कोई नॉलेज हमसे मिल रही है आपको तो वह आप भी कमेंट करके बताईए कि आपको अगर अच्छी लग रही है चीज तो यह चीज़े हैं यह दिखिए जो मेरी प्रेफरेंस रहती है कि यह चीजों के उपर फोकस किया जाए जो बैक लैंथ है पशू की काउ की वो बैक स्ट्रॉंग होनी चाहिए कि काविंग के टाइम पर डिल्वरी जैसे होनी है एक मिने बाद बीस दिन बाद तो यह वीक नहीं होनी चाहिए गाए इसमें BCS अच्छा होना चाहिए बोडी स्कोर अ मेरा यह देखी यह चीज पर फोकस होता है अगर देखो एक महिना कच्छी भी आगा है आप उनका अडर देख सकते हो कि पूरा पार्टिशन अडर है और यह स्पेस पूरी बाकी है कोई जादा तर फार्मों वाले कही पर बीचने के लिए क्या करते है अडर जिनमें कच्छ अडर बिल्कुल सॉफट होना चाहिए वह दिखिए आपको सामने दिख रहा होगा प्लस अडर कमें चारो थन बिलकुल बराबरी पर लगे होने चाहिए कि मतलब गैप होना चाहिए तनों यह दिख्या अभी चैप कम लग रहा है जब भरेगी तो गैप ज़्यादा बन जा जो लोग एनिमल ज्यादा दूर तक लंबे ट्रांसपोर्ट करवाते हैं तो यह देखिए जो लेग्स है इनकी वो स्लाइटली बेंड़िड होनी चाहिए ज्यादा बेंड़ आ जाए तो एनिमल को वीकनेस उतनी कमजोरी आ जाएगी लेग्स कितनी अच्छी हैं बिल्कुल य यंग एनिमल की पहचान उनकी लेग्स से उनकी बॉड़ी वेट से और उसके अडर से हो जाती है यह महिना कच्छी है तो इसका अडर आप देख लीजे तो यह चीज़े हैं जो मेन आपको क्रेक्टर्स देखने होते हैं और यह ब्रीड पशू की पहचान है क्रॉस ब्रीड वीडियो हमारी आ रही है एक दो दिन में पूरी वीडियो आप देखिए जिनोंने पर्चेज की हैं वह भी यहां पर आ रहे हैं मारश्टर खुद हमने बुलाया उनको कि यहां आईए और अपना सेलेक्शन एक बर देखिए कि हमसे कहीं एनिमल लेने में कोई गल्ती तो न देने किया है और इसको बोलते हैं जो असली क्रेक्टर स्टिक्स है जो अच्छी प्रीडिगे क्योंकि आजकल यूट्यूबर्स ने ने आगे हैं तो सस्ता रेट बताके आपको फसा लेंगे फिर आपके जो मतलब कमाई बंदेने की होती है वह हलकी गायों में जल्दी हो तब हम खरीते हैं और पर कोई कमजोर गाई नहीं है कोई क्रोस प्रीडिट गाए नहीं तो यह सारा सेलेक्शन आपको जल्दी दिखाएंगे जब वीडियो इनकी पूरी आएगी बकी नेक्स्ट वीडियो में सारा इनको कवर करके दिखाएंगे दन्यवाद